हेलो स्टूडेंट्स, तो शेड्यूल के अकॉर्डिंगली कल हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे जो क्विज थी वो क्विज हमने माइक्रोब्स एंड ह्यूमन वेलफेयर की पब्लिश की थी। अगर आप लोगों ने वो क्विज अटेम्प्ट नहीं किया या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर ज्वाइन करें। उसका यूज़र नेम है फ्री NEET स्टडी, जिसके लिंक मैंने इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और कम्युनिटी टैब में दे रखी है, तो एक बार जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा। डेली रेगुलरली आपको क्विज यहाँ पे मिलती रहती हैं। तो स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन है the puffed out appearance of the dough is due to the presence of. जैसे कि आप देखते हैं कि आप डोसा इडली बनाते हैं तो उसमें जो पफ्ड आउट अपीयरेंस होता है वो किसकी वजह से होता है। तो जो पफ्ड आउट अपीयरेंस होता है वो आपका large amount of the C O two gas जब प्रोड्यूस होती है उसकी वजह से यहाँ पे ये होता है। अगर आप इसका आंसर देखें तो production of the large amount of C O two gas. ये जो चैप्टर है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बिकॉज इसमें डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, कहीं घुमा फिरा के इसमें क्वेश्चन बहुत ही कम बन सकते हैं। डायरेक्टली जो क्वेश्चन है वो इससे बनते हैं और इससे मैच द फॉलोइंग टाइप का जो एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मेनली इसी चैप्टर से आपके सामने यहाँ पे आते हैं। तो ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी होते हैं। तो जैसे कि आपने इसका देखा डायरेक्टली NCERT के लाइन से ये क्वेश्चन यहाँ पे उठाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सिलेक्ट द करेक्ट मैच। जैसे कि इसमें आपको करेक्ट मैचिंग करनी है तो एसिटिक एसिड आपका एस्परजिलस नाइगर से नहीं, आपका यहाँ पे एस्टोबैक्टर एस्टाई से होता है एसिटिक एसिड। वहीं पे बात करें तो इसमें से सबसे करेक्ट कौन सा है, मतलब या तो स्टेटिन्स जो कि आपकी ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट होती हैं, वही आपका यहाँ पे सही आंसर है। देखिए स्टेप्टोकाइनेस को हम क्लॉट बस्टर के रूप में जानते हैं, साइक्लोस्पोरिन ए जो है वो आपका इम्यूनोसप्रेसिव होता है, ऊपर नीचे यहाँ पे कर दिया, इसलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे डाउट हो गया। तो स्टूडेंट थोड़ा सा आप लोग इस चैप्टर पर ध्यान दीजिएगा, बिकॉज इसमें एग्जाम्पल्स लर्निंग की चीज़ें हमको मिलेंगी, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ। नेक्स्ट है biogas is the mixture of gases produced by microbial activity. The type of the gases are produced are depend on the, जो टाइप ऑफ द गैसेस हैं वो किसके ऊपर डिपेंड करती हैं। तो सबसे पहली बात कि आपका माइक्रोब्स कैसा है, साथ ही साथ उसके में अंदर ऑर्गेनिक वेस्ट कौन सा है, डाइजेस्टर कैसा है, किस कंपनी का डाइजेस्टर, इसके ऊपर हमको कोई फंक्शन नहीं है कि आपने इसका एसी का लगा रखा है, इसके किस कंपनी का लगा रखा है, कुछ कंपनी से मतलब नहीं करता कि आपके अंदर माइक्रोब्स आपने कौन सा डाला है उससे डिपेंड करेगा जो गैसेस प्रोड्यूस होगी, और आपने सब्सटेंस कौन सा डाल रखा है, सबस्ट्रेट क्या है, उससे आपकी ये जो गैसेस हैं वो यहाँ पे डिपेंड करेंगी। तो इसका भी आंसर आपका यहाँ पे फोर्थ हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which bio control agent is very common in root ecosystem. देखिए यहाँ पे डायरेक्टली आ गया कि रूट इकोसिस्टम के लिए कौन सा बायो कंट्रोल एजेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और सीधा आपका आंसर यहाँ पे किससे आ जाना चाहिए, आपका आंसर आना चाहिए Trichoderma. Trichoderma is very important for the root ecosystem. Next question यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके सामने आता है which of the following bacteria is associated with the production of the bio insecticide. Bio insecticide के लिए आप लोगों ने डायरेक्टली पढ़ा है कि हम लोगों को केवल एक चीज रटी हुई है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस। बैसिलस थुरिंजिएंसिस से हम बायो इंसेक्टिसाइडल प्रेसिडेंट प्लांट बनाते हैं। बायो इंसेक्टिसाइडल जो प्रोटीन होती है, क्रिस्टल प्रोटीन इसके अंदर होती है, तो इससे हम बैसिलस थुरिंजिएंसिस से इसमें निकालते हैं। तो इसमें कोई भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए, तो इसका डायरेक्टली आंसर आपका यहाँ पे सेकंड होना चाहिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने इसका सही आंसर यहाँ पे लगाया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट देखेंगे बायो पेस्टिसाइड इंक्लूड्स। बायो पेस्टिसाइड के अंदर क्या क्या इंक्लूड करते हैं, तो बायो इंसेक्टिसाइड, बायो हर्बिसाइड या फिर बोथ या फिर बायो फर्टिलाइजर भी हम इसके अंदर जोड़ते हैं। तो बायो फर्टिलाइजर हम बायो पेस्टिसाइड के अंदर नहीं जोड़ते हैं, केवल बायो इंसेक्टिसाइड और बायो हर्बिसाइड जो होती हैं वो इसके अंदर आती हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसको गलत जरूर किया है। बायो फर्टिलाइजर जो हैं वो आपके बायो इंसेक्टिसाइड के अंदर हम बिल्कुल भी इनमें नहीं जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स है Bacillus thuringiensis is use to control. Bacillus thuringiensis का हम यूज करते हैं किसके कंट्रोल में, मॉथ, फ्लाइज या मॉस्किटो। तो आंसर है आपका यहाँ पे ऑल ऑफ these, इन सभी के कंट्रोल में यूज करते हैं। अगर आपने हमारी पहली जो क्विज होंगी बायोटेक्नोलॉजी की जो क्विज होंगी, अगर आपने वो अटेम्प्ट किया तो इसका आंसर आपको डायरेक्टली आ जाएगा। उसमें बीटी कॉटन हमने पढ़ाया था, जिसमें आपको एल सी डी, लियोडरपेटॉन, डिप्टेंस और कोलियोडरपेटॉन्स पढ़ाए थे, जिसमें आपके फ्लाइज, मॉस्किटो सब कुछ आ रहा था। तो इस वाले क्वेश्चन का जो आपका आंसर हो जाता है वो यहाँ पे फोर्थ आंसर यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात पढ़ेंगे student, Trichoderma is powerful useful micro organism for. Trichoderma किसके लिए होता है? अभी आपने ऊपर देखा ट्राइकोडर्मा जो है वो आपने ऊपर अभी आप देख के आ रहे हैं कि रूट इकोसिस्टम के लिए होता है। तो आपका जो रूट किसके अंदर होती है, सॉइल के अंदर, तो सॉइल बॉर्न पैथोजेंस में जिसका यूज़ होगा रूट इकोसिस्टम में, तो सॉइल बॉर्न पैथोजन में इसका यहाँ पे कंट्रोल के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका यहाँ पे सेकंड हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट देखेंगे माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड। माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड इनमें से कौन सा है? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। अभी उसका क्वेश्चन ऊपर देख के आए तो डायरेक्टली लाइन से क्वेश्चन है, इसमें एक एक क्वेश्चन लिंक्ड होता है। अभी इसका क्वेश्चन ऊपर करके आए हैं तो वही क्वेश्चन डायरेक्टली फिर नीचे यहाँ पे इनडायरेक्टली पूछ लिया है। आखिरी क्वेश्चन है students, ladybird is to get rid of. Ladybird जो है तो किससे बचाव के लिए हम किससे यूज़ करते हैं कि लेडी बर्ड्स को हम यूज़ करें किसके बचाव के लिए? तो यहाँ पर सीधी बात है कि यहाँ पर डायरेक्टली आंसर है एम्फिड। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने इसमें मॉस्किटो लगाया तो आपको भूल चुके हैं कि साथ में वहाँ पर ड्रैगन फ्लाई भी लिखा होता है। अगर आप मॉस्किटो लगा रहे हैं तो मॉस्किटो ड्रैगन फ्लाई के लिए होता है, लेडी बर्ड्स आपका एम्फिड्स के लिए होता है। ये दोनों लाइन ऐसे लिख रखी है, lady birds and the dragon fly for aphid and mosquito. तो लेडी बर्ड के लिए एम्फिड्स आ जाता है और ड्रैगन फ्लाई के लिए आपका मॉस्किटो आ जाता है। तो ये थोड़ा सा आप इस पर ध्यान दीजिएगा। ये कुछ क्वेश्चन थे, आई होप आपको क्वेश्चन पसंद आए हो। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thank you.